हेलो दोस्तों, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel maths by Abhinav Rajput में। तो बहुत दिन हो गए थे एक्चुअली मैं आ, क्लास लिए हुए, मैं छुट्टी पे था, आप सबको पता है आठ दस दिन की। और जो गणित का Prime Time भी है वो इस वीक नहीं मिलेगा, मंडे से मिलेगा आपको। बहुत लोगों को डर है कि सिलेबस पता नहीं कब तक होगा, तो देखो मेरा अभी तक टारगेट है कि मैं दिवाली तक आप लोगों का सिलेबस कवर करवा दूँ। सिलेबस तो आप मान के चलो कि दिवाली तक हो जाएगा, तो ज़्यादा परेशान नहीं होना, ठीक है, हो जाएगा। सिलेबस के लिए बिल्कुल चिंता मत करो, टाइमली हो रहा है। आप बस जो जो चैप्टर हो रहा है उसकी प्रैक्टिस करते रहो, साथ में जो मैं मॉक्स करवाता रहता हूँ वो करते रहो। और आज का जो Oliveboard Live Mock है ना, ये कह सकते हो आपकी जो प्रीवियस जो अभी पेपर हो रहे हैं ना सीजीएल का, उस पर बेस्ड है, ठीक है। इन्होंने ऐसा क्लेम किया है, एक दो जगह मैंने और भी पढ़ा कि ऐसा ही पेपर आ रहा है। खुद से तो मैंने पेपर दिया नहीं है, बट मैंने बच्चों से पूछे हैं तो कुछ बच्चे कह रहे हैं कि क्वेश्चंस इसी टाइप के आ रहे हैं। तो जिनका पेपर है आने वाले दिनों में वो भी देख सकते हैं। हालांकि आ, मैं बेसिकली जो क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में उनको उसके सख्त खिलाफ हूँ कि आ, एक पेपर हो गया आप उसके क्वेश्चंस लोगों को बता रहे हो, because कि इससे क्या होता है ना, जिन्होंने पहले एग्जाम दिया है ना उनके लिए अनफेयर हो जाता है। बट अगेन नॉर्मलाइजेशन वर्क, तो अब आप पहले की तरह नहीं है कि आपको पूरे SSC में टॉप करना पड़ेगा। अब आपको क्या होगा ना कि आप जिस भी शिफ्ट में बैठते हो ना, आपको वो शिफ्ट टॉप करना है, हमेशा ध्यान रखना वो शिफ्ट टॉप करना है। और क्योंकि ये लाइव मॉक है इसीलिए, अदरवाइज आप मेरे चैनल पे या टेलीग्राम पे आप क्वेश्चंस डिस्कस करते हुए नहीं देखोगे मुझे, क्योंकि वो नहीं होता। दो हज़ार सत्रह में मैं ऑलरेडी इस चीज़ का वो रह चुका हूँ, सीजीएल दो हज़ार सत्रह, क्योंकि सत्रह फरवरी को मेरा पेपर था, बहुत टफेस्ट था। अठारह उन्नीस वालों को पेपर का पैटर्न पता चल गया था, उन्होंने एक या दो दिन में जो भी पता तो चल ही जाता है, थोड़ा बहुत माइंड का खेल होता है। बाकी स्टार्ट करते हैं और बहुत ही जल्दी ना, अभी जो सीजीएल प्री है चल रहा है, फिर हम मेंस के लिए मेंस के लिए ना आप लोग कोई बैच मत लेना, MATHS का मेरा कवर अप हो जाएगा मेंस तक आपका, मान के चलो मैं खत्म करवा दूंगा। इसके अलावा मॉक वगैरह भी मैं बता दूंगा, जो जो वही वही ले लेना, because की लाइव मॉक बहुत सारे आते हैं, मैं उन सब का सॉल्यूशन मैं प्रोवाइड करूंगा। MATHS का मैं सबका सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाऊंगा, अभी जितने भी लाइव मॉक होते हैं उन सब का। इसके अलावा मेरा टारगेट है कि दो हज़ार चौबीस वालों के लिए मैं कुछ मॉक्स दूं उन्हें, लाइक कि दो हज़ार जैसे आपको ये वाले सीजी टेक्स्ट बुक के पंद्रह मॉक करने हैं, पंद्रह ऑलिव बोर्ड के करने हैं, ई मॉक के तीस या चालीस होंगे वो करने हैं, इन सब का सॉल्यूशन मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। तो इससे क्या होगा ना कि एक तरह से तैयारी अच्छी हो जाएगी और गणित का Prime Time तो चल ही रहा है, तो MATHS में आप फुल मार्क्स ला रहे हो, ये मेरी गारंटी है, बस आपको फॉलो करना है। ई मॉक जो है इसका पूरा MATHS का सॉल्यूशन मैं ही प्रोवाइड करता हूँ। उनसठ रुपए में ना आपको तीस मॉक मिल जाते हैं प्री के और बीस मेंस के मॉक, तो ये काफ़ी है फिफ्टी नाइन रुपीज़ में। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आपको बस अभिनव कोड लगाना है, लगा देना, मिल जाएगा। ओके, और एक तरह से इनडायरेक्टली अगर आप ये परचेज करते हो तो मेरी हेल्प कर रहे हो। मेरी हेल्प इस तरीके से, ऐसा नहीं कि ये मुझे कमीशन दे रहे हैं, बट बहुत जल्दी ही, मतलब आप मान के चलो एक दो महीने में जब इनका भी सेटअप अच्छा हो जाएगा तो ये मुझे एक कंटेंट राइटर दे देंगे, और मुझे कंटेंट राइटर की सख्त जरूरत है because कि आजकल जो वीडियोस के जो गैप्स आते हैं ना वो इसीलिए आते हैं। तो इनडायरेक्टली आप मेरी हेल्प कर सकते हो इससे, अगर इनकी उतनी हुई तो। बाकी आपके ऊपर है, अगर आपने ऑलरेडी बहुतों के परचेज कर रखे हैं तो कोई ज़रूरत नहीं है।
आगे देखते हैं, क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पेपर का लेवल बहुत डाउन था, बहुत डाउन था, इजी पेपर आया था। अगर आपके इसमें चालीस पैंतालीस नहीं आ रहे तो that means कि आपको सच में बहुत कुछ करने की जरूरत है। पेपर का लेवल आप देखना बहुत ईजी है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। मैंने ऑलरेडी आज आपका साढ़े तीन मिनट खराब कर लिया, मैं रोज दो मिनट खराब करता हूँ, साढ़े तीन मिनट आज, ठीक है। If forty people can make sixty toys in eight hours, eight people leave the work, then how many toys can be made in twelve hours? M D H का फॉर्मूला लगेगा, टाइम एंड वर्क आप लोगों ने कर रखा है। देखो चालीस आदमी ने फोर्टी पीपल सिक्सटी टॉयज, साठ टॉय बना रहा है, कितने में? आठ घंटे में। आठ पीपल छोड़ के चले जाते हैं, तो अब कितने भाई? बत्तीस, ठीक है। और कितने घंटे काम कर रहे हैं? बारह। तो बताओ कितने टॉयज बनाएंगे? इसको सॉल्व कर लो। आठ चार, चार से कटा ये दस, सेवेंटी टू, ये इसका आंसर है। ओके, अब हम फास्ट करेंगे। आपको पता है कि हमारी क्लासेस की सबसे अच्छी खासियत यही होती है कि हम बातें नहीं करते। ये कह रहा है one third of a number is two fifth of twice of one forty. एक नंबर है जो एक सौ चालीस के दुगने का दो बटा पांच हिस्सा जो है वो इसका वन थर्ड है। क्या है? वन थर्ड है। ये कह रहा है एक नंबर है, समझो इस क्वेश्चन को, एक नंबर है जो बेसिकली वन थर्ड है। किसका वन थर्ड? एक सौ चालीस का दुगना, यानी एक सौ चालीस गुना दो का दो बटा पांच। तो अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो ये देखो ये क्या जाएगा, पांच से कट गया, पांच दूनी दस, पांच अट्ठे चालीस, दो दूनी चार और अट्ठाईस, एक सौ बारह। ठीक है, हमने इसको सॉल्व किया ना, ये जो सॉल्व किया हमने ये आ गया एक सौ बारह, यानी कि one third of a number is one hundred twelve. इसका मतलब ये हुआ कि एक नंबर का वन थर्ड कितना है? एक सौ बारह, तो वो नंबर कितना हो जाएगा? तीन सौ छत्तीस। ये तो इजी है ना, अगर एक सौ बारह वन थर्ड है तो पूरा कितना हो जाएगा? तीन सौ छत्तीस। ठीक है, अब पूछा है तीन सौ छत्तीस का चालीस परसेंट से सौ ज्यादा कितना होगा, इसको सॉल्व करना है आपको। ठीक है, देखो दो पांच सात सौ बहत्तर बटे में पांच प्लस में सौ, बारह सौ बहत्तर बटे में पांच, दो सौ चालीस तो आ ही गया ना। इसको सॉल्व करो, तीन सौ छत्तीस अट्ठाईस आ आ आ दूनी छप्पन दूनी एक सौ बारह, एक सौ बारह तीन सौ छत्तीस, तीन सौ छत्तीस, हाँ हाँ ठीक है, दो सौ पाँच दूनी दस, दो सौ पचास पॉइंट समथिंग आ रहा है यार, दो सौ चौवन पॉइंट समथिंग, बट इनका तो कुछ और है। Find hundred more than forty percent of the number. तीन सौ छत्तीस का फोर्टी परसेंट कितना होगा? तैतीस, छियासठ, एक सौ बत्तीस, दो सौ बत्तीस। ना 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 ना, कुछ हमने गलती की है। देखते हैं इसको, टू बाय फाइव, ठीक है, इसको सीधा तीन सौ छत्तीस, छह सौ बहत्तर, आ हा हा, वहां हमने हंड्रेड ज्यादा लिख दिया था। ओके, पांच कट करना इसको, एक सौ तेरह पचे पैंसठ, One thirty four point four plus में हंड्रेड, ये आ जाएगा two thirty four point four, ठीक है। सॉरी ये थोड़ा सा मिस्टेक था, बाकी क्वेश्चन बहुत इजी था ये भी। देखो अगला क्वेश्चन क्या है, मैं ना क्वेश्चंस पीछे से लेता हूँ, ठीक है, आ, या फिर रैंडमली लेता हूँ, ऐसा फिक्स नहीं है कोई कि इसी तरीके से, तो आप आगे पीछे हो सकता है question. Base of a prism is a triangle of a side three four five. देखो एक प्रिज्म है जिसका बेस क्या है, ट्रायंगल है, ठीक है, ये इस तरीके से दिखेगा आपको, ठीक है, इस तरीके से वो प्रिज्म है। हाइट जो है ना प्रिज्म का एट है, तो वॉल्यूम क्या होगा? एक चीज ध्यान रखना, जो वॉल्यूम होता है ना प्रिज्म का, वॉल्यूम यानी आयतन, आयतन जो होता है ना वो होता है बेस एरिया गुना में हाइट, ये फॉर्मूला होता है। बेस एरिया यानी बेस क्या है, ट्रायंगल है ना, ट्रायंगल जिसका एक साइड है तीन, एक है चार, एक है पांच, तो तीन चार पांच आपको पता होना चाहिए राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है। तीन चार पांच क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल है, तो इसका एरिया क्या आ जाएगा, छह, base into height by two, ठीक है। हमें निकालना है वॉल्यूम, तो वॉल्यूम हो जाएगा base area which is equal to six और हाइट आठ है तो अड़तालीस। ऐसे क्वेश्चंस ना डायरेक्ट होना चाहिए एग्जाम में, डायरेक्ट अगर आपको फॉर्मूला आता है तो। ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत बच्चे ना इसमें गलती कर देते हैं, जबकि ये क्वेश्चंस इजी वालों में से हैं, होने नहीं चाहिए। जब कभी भी इस टाइप का क्वेश्चन दिखे ना अलजेब्रा में, तो कोशिश किया करो कि डिनोमिनेटर सेम बनाओ। देखो डिनोमिनेटर सेम कैसे बनाया जा सकता है, जैसे यहाँ देखो x minus Y है, y minus z है, यहाँ y minus z है, z minus x है, यहाँ किस चीज की कमी दिख रही है आपको, z minus x की, तो नीचे लिखे हो तो ऊपर भी लिखो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या नहीं है, यहाँ x minus Y नहीं है, नीचे लिख रहे हो तो ऊपर भी लिखो। और यहाँ क्या है, z minus x, x minus y, यहाँ y minus Z नहीं है तो नीचे लिख रहे हो तो ऊपर भी लिखो। अब नीचे अगर आप देखोगे ना तो नीचे सब में सेम है, क्या है, x minus y, y minus z और z minus x, denominator same है तो ऊपर वाले को ऐड कर दो, ऊपर वाले को ऐड करोगे तो z minus x plus x minus y plus y minus z। देखो z से z cancel, x से x cancel, y से y cancel, सब कट गया, जीरो आ जाएगा आंसर। ध्यान रखना न्यूमरेटर जीरो में कोई बुराई नहीं है, डिनोमिनेटर जीरो नहीं बनना चाहिए, ये चीज आपको ध्यान देना है। अगला क्वेश्चन देखें, एक शॉपकीपर है, ठीक है, ये गुड्स को ना x plus thirty में बेच रहा है, x plus thirty, x की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, ठीक है। That were sold to him by a wholesaler for rupees x, यानी कि अगर मैं उस शॉपकीपर के बारे में बात करूं ना, उसके लिए कॉस्ट प्राइस कितना है x और सेलिंग प्राइस कितना है x plus thirty, यही तो कह रहा है ना। उसके बाद क्या कह रहा है, then the profit of shopkeeper is twenty five percent. एक बात बताओ, x का खरीद रहा है, x plus तीस का बेच रहा है, तो बताओ प्रॉफिट कितना हुआ, तीस रुपए ना, प्रॉफिट तीस रुपए है। क्वेश्चन में कह रहा है पच्चीस परसेंट है, तो तीस अगर पच्चीस परसेंट है तो सौ कितना होगा, एक सौ बीस। क्या पूछा आपसे? Find the value of x one hundred twenty. बहुत ही आसान क्वेश्चन है, तभी मैंने कहा था आज का पेपर मुझे बहुत ईजी लगा। आप अपने अपने मार्क्स बताना कितने हैं, और बिल्कुल शर्माओ मत। आज तुम भले ही नीचे कम वाले मार्क्स शेयर करोगे, अब मान लो इस पेपर में भी किसी के पंद्रह आए, किसी के बीस आए हैं, मैंने बोल दिया कि चालीस से कम नहीं आना चाहिए, तो वो डी वो हो जाते हैं, क्या बोलते हैं उसको, मॉरलाइज, बिल्कुल उनका ना मॉरल डाउन हो जाता है। ऐसा होना नहीं चाहिए। आज करो, लिखो, तुम्हारे नंबर कम है कि सर आज तो मेरे पंद्रह नंबर आए हैं, ठीक है, लेकिन आज से तीन महीने बाद देखना इसी पंद्रह को मैं पैंतीस लिखूंगा, और उसके दो महीने बाद मैं इसी को पैंतालीस, और फिर दो महीने बाद मैं पचास लिखूंगा, ठीक है। अपने आप से ये प्रॉमिस करो, नीचे लिखो और बताओ मुझे आपके कितने हैं। और कम नंबर में ना शर्माते नहीं है। मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने जो पहला पेपर दिया था ना C H S L का, मुझे याद है C H S L का जो मैंने घर पे दिया था उसमें छियानवे आए थे मेरे, छियानवे आए थे। और जो मैंने आखिरी पेपर दिया ना सी जी एल का, उसमें एक सौ छियानवे थे। तो देख रहे हो, सौ का सफर हो जाता है। A is an acute angle, acute angle होता है जो नब्बे से कम होता है, ठीक है। आपको ए की वैल्यू निकालनी, ये तो आसान है ऐसे क्वेश्चन। देखो क्या है, minus two sine square A is equal to two minus five by two, ठीक है। So minus two sine square A is equal to minus one by two, ठीक है। माइनस से माइनस कैंसिल। अब देखोगे तो साइन स्क्वायर ए जो है ना ये आ जाएगा वन बाय फोर, और साइन ए यहां से आ गया आपका one by two. Sine one by two कब होता है? थर्टी पे। ओके, पवन सोनू एक पार्टनरशिप में आए हैं, ठीक है। पवन और सोनू दो बंदे हैं, ये पार्टनरशिप में आए हैं, ठीक है। बहुत बच्चे ना इसको बराबर करने लग जाते हैं, one three two by five, कोई जरूरत नहीं होती है, ठीक है। जैसे क्या है, वन बाय थ्री, ये कौन है? पवन। और सोनू कितना पैसा लेकर आया है? टू बाय फाइव, ठीक है। और ये ध्यान रखना ये कैपिटल है, ये क्या है? ये कैपिटल है। और मंथ के बारे में बात करें ना तो जो उनका टाइम है ना इन्वेस्टमेंट, वो है थ्री is to to. तो बताओ इनको प्रॉफिट किस रेशियो में मिलेगा? तो सिंपल यही तो होता था, कैपिटल इनटू मंथ, तो यानी one by three into three ratio two by five into two, तो ये आ जाएगा आपका, ये तो कट गया वन, और ये आ जाएगा फोर बाय फाइव। अब रेशियो आ जाएगा आपका फाइव is to four, ठीक है। कई लोगों को ना फ्रैक्शन में काटने में दिक्कत होती है, तो इसको दूसरा तरीका ये है, जैसे ये है तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, five ratio six, cross multiply कर दो, फाइव रेशियो सिक्स, और पैसा क्या है थ्री is to to, ठीक। तो पंद्रह और छह दूनी बारह, तीन पचे पंद्रह, तीन चौके बारह, five ratio four. Answer same ही आएगा चाहे आप इधर से करो या उधर से करो। देखो कैसे इजी इजी क्वेश्चंस आए थे।
क्या है देखो, two thirty four minus one eighty two plus twelve upon में two into eight into four plus one. देखो कितना आसान है, दो सौ चौंतीस में से एक सौ बयासी घटाओ, कितना आएगा अठारह बावन, बावन बारह चौसठ, सिक्सटी फोर अपॉन में two into eight into four plus one. अब देखो दो अट्ठे सोलह चौके चौसठ, कट गया ना, तो टू आ जाएगा। यहां से ए की वैल्यू कितनी आ गई है टू, ध्यान रखना ए की वैल्यू आ गई है टू। यहां से हमने ए निकाला है, अब आपको क्या निकालना है, फाइव की पावर ए अपॉन में हंड्रेड की पावर ए। फाइव की पावर टू होता है आपका ट्वेंटी फाइव और हंड्रेड की पावर टू होता है टेन थाउजेंड, ठीक है, हंड्रेड की पावर टेन थाउजेंड। बहुत लोग उसको कट करने लग जाते हैं, अरे क्यों काट रहे हो, देखो दो जीरो से कटा, यहाँ पॉइंट आया, फिर दो बचे ना, तो zero zero point sorry zero point zero zero two five, okay ये रहा, ठीक है, कटने की जरूरत नहीं है, बहुत बच्चे काटने लग जाते हैं। चौसठ और x का जो थर्ड प्रोपोर्शनल है ना, if third proportional to sixty four and x is one forty four then what is the value of under root x plus four। हमेशा ध्यान रखना, जैसे तीन नंबर है सिक्सटी फोर, x और वन फोर्टी फोर, तो अगर ये प्रोपोर्शन में है तो बेसिकली क्या होता है, इसका स्क्वायर इन दोनों के मल्टीपल के इक्वल होता है, या फिर यूं कह लो कि x is equal to under root this, solve कर लो, ये आ जाएगा आपका नाइंटी सिक्स। x की वैल्यू कितनी आ गई नाइंटी सिक्स। देखो सीधा बाहर निकालो, सिक्सटी फोर को बाहर निकाला आठ, एक सौ चौवालीस को बाहर निकाला बारह, बारह इंटू में आठ छियानवे। अब आपको क्या निकालना है, under root x plus four, यानी ninety six plus four hundred, hundred का रूट कर दो टेन, ठीक है। ये क्वेश्चंस आ रहे हैं, एक रेस वाला क्वेश्चन आ रहा है बार बार, परसेंटेज वाले चैप्टर में करवाया था मैंने और कई बार मैंने लाइव मॉक में भी करवाया हुआ है। A train travelling at a thirty six kilometre per hour crosses a platform. पहले तो देखो यहाँ ना सब सेकंड में दे रखा है और मीटर में दे रखा है, तो इस थर्टी सिक्स को ना मैं मीटर में निकाल देता हूँ। तो थर्टी सिक्स को क्या करना पड़ेगा हमें, फाइव बाय एटी, तो यहां से आ जाएगा इसकी स्पीड टेन मीटर पर सेकेंड, ये स्पीड आ चुका है। Okay, ten metre per second, five by eighteen से मल्टीप्लाई करते हैं। अभी मंडे से हमारा टाइम स्पीड ही स्टार्ट होने वाला है, अगले दो हफ्ते तक चलेगा, दो हफ्ते में टाइम स्पीड बोट ट्रेन सब खत्म हो जाएगा। A train travelling at thirty six kilometre per hour crosses a platform in twenty second. मान के चलो कि प्लेटफॉर्म जो है ना वो एक्स है, ओके, और एक आदमी है उसको दस सेकेंड में, देखो जब वो प्लेटफॉर्म को क्रॉस करेगा ना, एक तो वो अपना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा और दूसरा y, y है लेंथ कह लो या डिस्टेंस कह लो, distance of platform. X plus y, देखो जब भी वो प्लेटफॉर्म क्रॉस करेगा ना, देखो मान लो ये प्लेटफॉर्म है, ठीक है, अगर आप आपसे पूछा जाएगा कि इसको ट्रेन कब क्रॉस करेगी, तो मान लो देखो यहां से ट्रेन आती है, यहां पे पहली बार छूती है इसको, और पार तब मानेगी, माना जाएगा जब देखो ये जो उसका एंड वाला पॉइंट है ना, ये एंड वाला पॉइंट, ये दोनों बराबर हो, यानी कि उसको कितना डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ा, इतना इतना। अगर मान लो ट्रेन एक्स है तो ये कितना है, वाई है। ये चैप्टर में हम और उससे करेंगे। और वही अगर एक आदमी को क्रॉस करना हो, मान लो इसी प्लेटफॉर्म पर एक आदमी बैठा हुआ है इससे ये, अब इसको पार करने के लिए देखो यहां से ये स्टार्ट होगा और यहां पे ये खत्म हो जाएगा, तो कुल मिला के उसने इतना ही तो डिस्टेंस ट्रेवल किया है ना, एक्स। तो देखो एक्स अपॉन में दस कितना आ जाएगा, टेन, यानी कि x is equal to ten क्यों लिखा है, क्योंकि टेन मीटर पर सेकेंड है स्पीड, ठीक है। तो डिस्टेंस अपॉन में speed is equal to time, time दस सेकेंड दे रखा है, या फिर स्पीड डिस्टेंस अपॉन में speed is equal to time, कुछ भी कर लो, यहाँ दस दस सेम। तो यहाँ से डिस्टेंस आ गया हंड्रेड, बट ध्यान रखना ये जो डिस्टेंस हंड्रेड आया है ना, अरे यार ये कलर क्यों चेंज हो जाता है, ये जो हंड्रेड आया ना ये ट्रेन का लेंथ आया है, हमें निकालना है प्लेटफॉर्म का। तो प्लेटफॉर्म का क्या दे रखा है देखो, एक तो अपना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा प्लस वाई प्लेटफॉर्म का डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, कितना टाइम, किस स्पीड से, दस मीटर पर सेकंड की स्पीड से, और कितना टाइम लगा, बीस। तो यहां से देखो y is equal to two hundred minus hundred, तो कितना आ जाएगा, हंड्रेड, हंड्रेड मीटर। ओके, इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को करोगे। ध्यान रखना ये क्वेश्चंस रेगुलर आ रहे हैं तो इसमें बिल्कुल भी घबराना मत, ये वाले भी आ रहे हैं। देखो अब जैसे ये फिगर दिखे ना तो क्या क्या आपको दिख जाना चाहिए। जैसे ये साइक्लिक है एक, तो अगर ये एक सौ अठारह है तो ये कितना होगा, बेसिकली इन दोनों का सम एक सौ अस्सी होता है। ओके, तो ये आ जाएगा बासठ, ओके, दूसरा ये नब्बे होगा। कभी भी ध्यान रखना सेमी सर्कल से, ये सेमी सर्कल है ना, वो सेंटर है, ठीक है, ये सेमी सर्कल है, तो सेमी सर्कल पे कभी भी अगर इस तरीके से ट्रायंगल बनेगा तो ये नब्बे डिग्री होगा। एक बात बताओ, ये नब्बे है, ये बासठ है, तो ये कितना होगा, अट्ठारह होगा, नहीं नहीं अट्ठाईस होगा, अट्ठाईस डिग्री। क्या पूछा आपसे, आपसे पूछा P N M, P N M यही पूछा गया और ये हमने अट्ठाईस निकाल दिया। देख रहे हो, बहुत आसान है। अभी हम ज्योमेट्री करेंगे और मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं, मेरे पास से जब तुम ज्योमेट्री कर लोगे ना, उसके बाद आपको ज्योमेट्री में ना कोई कहीं से कुछ गलती नहीं हो सकती, हो ही नहीं सकती। इस लेवल पे हम करवाएंगे। अब देखो क्या पूछा है, find the ratio of perimeter of in circle and circum circle of equilateral triangle. तो समझो इस चीज को, अगर मैंने यहाँ पे एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बना दिया मान लो, ठीक है, ये हाइट है, ये हाइट है, ये वाला जो होगा ना, मान लो ये वाला, ये होता है इन सर्कल और ये होता है circum circle, one ratio two में, ठीक है। ये वाला जो पोर्शन होता है ना वो होता है हमारा एक तरह से इन रेडियस कह लो, ठीक है। Sorry two is to one उल्टा कर दिया मैंने, रुको हम यहां बनाते हैं, उसको रहने दो। देखो ये है, मान लो ये क्या है, ये है इन रेडियस। अगर सरकम रेडियस के बारे में बात करें ना तो ये होगा सरकम रेडियस और ये होगा इन रेडियस, ठीक है। तो ये वन होता है, ये टू होता है, ध्यान रखना ये टू होता है, ये वन होता है। तो अगर मैं बड़ा वाला बनाऊं तो ये बनेगा, ठीक है, जिसका रेडियस ये है, और छोटा वाला अगर मैं बनाऊं तो ये बनेगा, ठीक है, जिसका रेडियस वन है। तो बताओ पेरीमीटर, पेरीमीटर का जो रेशियो होता है ना वो रेडियस के रेशियो के बराबर होता है, ये हमेशा ध्यान रखना। तो रेशियो क्या होगा, टू is to one, ठीक है। If the ratio of perimeter of in circle, क्योंकि इन सर्कल और सरकम सर्कल का पूछा है तो वन is to to होगा, ना कि टू is to one, ध्यान रखना। इन्होंने नहीं दे रखा, अच्छी बात है, लेकिन एग्जाम में ऐसे दे रखा होता है वन is to to भी और टू is to one भी, तो ध्यान रखना पहले इन सर्कल है फिर सरकम सर्कल है, ऐसी गलती मत करना। फोर्टीन क्वेश्चन देखो क्या है, तीन पाइप है पी क्यू और आर, ओके, तीन पाइप है पी क्यू और आर। पी जो है ना छह घंटे में भर देता है, क्यू जो है वो तेरह घंटे में भर देता है, और आर जो है ना उसको बीस घंटे में खाली कर देता है, ठीक है। अब आपसे पूछा अगर तीनों मिलकर काम करें तो कितनी देर में टंकी भर जाएगा, how much time will be required to fill the tank. सबसे पहले तो टोटल कैपेसिटी निकालो, तेरह छह और बीस, इसका एल सी एम लोगे तेरह छह अठहत्तर, सेवन एटी आएगा, ठीक है। मैंने कैसे किया देखो, तेरह इंटू छह अठहत्तर होता है, छह और तेरह का एल सी एम, अठहत्तर और बीस में मैं देख रहा हूं सिर्फ दो कॉमन है, ठीक है, तो बीस को दो से डिवाइड किया, दस से मल्टीप्लाई कर दिया, सेवन एटी। तो यहां से कैपेसिटी देखो आ जाएगा, पी की कैपेसिटी आ गई वन थर्टी, पॉजिटिव में है, क्यों? क्योंकि इसका काम है भरने का। क्यू कहा जाएगा सिक्सटी, ये भी पॉजिटिव, क्यों? क्योंकि ये भर रहा है। लेकिन इसकी बात करेंगे ना तो ये आ जाएगा नेगेटिव माइनस थर्टी नाइन, क्यों? क्योंकि आर खाली कर रहा है। अब आपने को क्या करना है, तीनों को ऐड कर देना है, तो एक सौ नब्बे, एक सौ तीस प्लस साठ, एक सौ नब्बे, एक सौ नब्बे में से चालीस गए तो एक सौ पचास में ऐड कर दो एक सौ इक्यावन, यानी कि अगर तीनों मिलकर भरे तो कितना पानी भरेंगे वो एक एक घंटे में, घंटा ही बोल रहा ना, एक सौ इक्यावन, और भरना कितना है सात सौ अस्सी, तो सात सौ अस्सी डिवाइडेड बाय वन फिफ्टी one, तो पंद्रह पच्चीस पिछहत्तर, फाइव पॉइंट समथिंग तो आएगा ही आएगा, ठीक है, पिछहत्तर हो गया, यानी कि सात सौ तिरपन हो गया है। अब बचा कितना, सत्ताईस, वन पॉइंट सिक्स सेवन के करीब आएगा, तो फाइव पॉइंट टू इसका आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अप्रोक्स में लेना होता है, ध्यान रखना, correct to one up to one decimal.
ये बड़ा प्यारा क्वेश्चन है और बार बार आते हैं ऐसे क्वेश्चंस, ठीक है। जब मैं बार बार ये क्वेश्चंस करवाता हूं और बच्चे फिर भी गलती कर देते हैं। देखो क्या कह रहा है, तीन नंबर है और तीनों नंबर का रेशियो है थ्री, वन और फाइव, और इसका एच सी एफ दे रखा है क्वेश्चन में तेरह। हमारे अकॉर्डिंग बताओ तीन, एक और पांच का एच सी एफ कितना होगा? हमारे अकॉर्डिंग एक होगा, हमारे अकॉर्डिंग एक होगा, क्योंकि तीन एक पांच में कुछ कॉमन ही नहीं है तो एक ही होगा ना, सिंपल सी बात है, एक ही कॉमन है। बट क्वेश्चन में तेरह दे रखा है तो वन की वैल्यू कितनी है? तेरह। तो बताओ वो नंबर क्या है? ये उनतालीस, ये तेरह और ये पैंसठ। सिंपल। एल सी एम पूछा जाता तो पांच तीन पंद्रह, एल सी एम पूछा जाता तो कितना आ जाता? पंद्रह, यानी एक की वैल्यू तेरह है तो पंद्रह की कितनी हो जाएगी? एक सौ पिचासी। बट यहां आपसे एल सी एम नहीं पूछा है, आपसे पूछा गया है find the difference between the highest. Highest तो सिक्सटी फाइव है और लोवेस्ट, लोवेस्ट तो तेरह है, तो इसका डिफरेंस तो बावन है। इस तरीके से आप ऐसे क्वेश्चंस को कर सकते हो। ये वाले क्वेश्चंस बड़े प्यारे होते हैं। देखो एक तो इन क्वेश्चनों को देखोगे ना तो क्या चीजें आ रही है। देखो यहाँ फाइव ए है, यहाँ पे नाइन ए है, यहाँ थ्री ए है, यहाँ ट्वेंटी फाइव ए है। हो क्या रहा है ना, अगर मैं इसका रूट करूँ ना, इसका रूट करूँ ना तो ये आ जाएगा थ्री ए का होल स्क्वायर प्लस में वन अपॉन में फाइव ए का होल स्क्वायर। ये निकालना है आपको, ठीक है, ये निकालना है आपको। हमेशा ध्यान रखना, कभी भी इस तरीके से आए ए एक्स प्लस में वन अपॉन में से बी एक्स दे रखा है, ओके, ए एक्स प्लस में वन अपॉन में बी एक्स दे रखा है, कितना? पी दे रखा है, और आपको निकालना हो a square x square plus में वन अपॉन में बी स्क्वायर एक्स स्क्वायर, तो क्या करोगे? पी स्क्वायर माइनस टू, पहले टू करते थे ना, सिर्फ यही तो करते थे ना, स्क्वायर करके टू हटा देते थे। लेकिन कभी भी अगर ए के साथ और बी के साथ कुछ है तो देखो ए के साथ अगर कुछ है तो ऊपर लिखो, बी के साथ कुछ है तो नीचे लिखो, तो ये फॉर्मूला बनेगा p square minus two upon में ए बी। बट सबसे पहले तो हमें ये निकालना पड़ेगा ना, कैसे निकालोगे? देखो यहाँ फाइव है, हमें चाहिए क्या? थ्री चाहिए। हमें यहाँ पे फाइव है और चाहिए क्या? थ्री। देखो यहाँ है हमारे पास फाइव ए, बट हमें चाहिए कितना? थ्री चाहिए। तो सबसे पहले तो इस पांच को हटा दो, पांच को हटाने के लिए पांच से डिवाइड करना पड़ेगा और तीन लाने के लिए तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो कुल मिला के हमने क्या किया है, थ्री बाय फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया है। तो अगर इधर किया है तो इधर भी करो, थ्री ए को मल्टीप्लाई करो किससे? थ्री बाय फाइव से, और यहां कर रहे हो तो यहां पे भी करो, हर जगह करना है थ्री बाय फाइव से। देख रहे हो मैंने यहां पे भी थ्री बाय फाइव, यहां पे भी थ्री बाय फाइव, यहां पे भी थ्री बाय फाइव, ताकि हम ये बना सके three a plus one upon में फाइव ए। तो देखो अब देखो हो क्या रहा है, पांच से पांच कटा, ये तीन से तीन कटा, तो यहां पे आ गया आपका three a plus one upon में five a is equal to पांच से पांच कटा, ये तीन आ गया।
ठीक है, अब आपको क्या निकालना है, ये निकालना है, मैंने अभी बता रखा फॉर्मूला, ये रहा फॉर्मूला। कभी भी इसका स्क्वायर निकालना हो, यानी कि nine a square plus one upon में ट्वेंटी फाइव ए स्क्वायर निकालना हो तो मैं क्या करूंगा, तीन का तो पहले स्क्वायर करूंगा नौ, फिर माइनस करूंगा टू इंटू में जो भी ए के साथ है डिवाइडेड बाय जो बी के साथ है, तो nine minus six by five ये आ जाएगा nine minus one point two, seven point eight. ऐसे करके ये क्वेश्चन सीधा आ जाएगा। ओके, ये लिख लेना ये फॉर्मूला। ओके, ये क्वेश्चंस ना SSC में बहुत, अगर ऐसे क्वेश्चंस आप गलत करके आते हो, अनलेस एंड अनटिल की you are beginner, आपको पढ़ते हुए आपने ज्योमेट्री नहीं किया तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपने ज्योमेट्री कर रखा है और ऐसे क्वेश्चंस गलत करोगे ना तो फिर सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। ऐसे क्वेश्चंस में ना ये वाला पूछा जाता है, मैंने ये किया नहीं अभी क्वेश्चन नहीं देखा बट यही पूछा गया होगा। ठीक है, देखना। Consider the following figure, W A is perpendicular to X Y and W B is the angle bisector. एक परपेंडिकुलर होगा और एक एंगल बाइसेक्टर होगा। कैसे होता है ये जब हम ज्योमेट्री पढ़ेंगे ना मैं आपको इन डेप्थ बता दूंगा, लेकिन अभी मैं डायरेक्ट बता देता हूं। कभी भी ये क्वेश्चन आए, एक परपेंडिकुलर होगा और एक बाइसेक्टर होगा, तो आपको मेनली करना क्या होता है कि ये वाला एंगल निकालना होता है। तो इन दोनों का डिफरेंस बहत्तर और अड़तीस का डिफरेंस कितना होता है, चौंतीस ना का आधा, सत्रह आएगा इसका आंसर। ठीक है, देख रहे हो, सेवनटीन है इसका आंसर। I hope clear होगा आपको। ये अभी फिलहाल के लिए याद रखना है कैसे होता है ये हम पढ़ेंगे। अब ये वाले क्वेश्चंस बच्चे बहुत गलती करते हैं। गलती क्या करते हैं, टाइम लगा देते हैं और छोड़ देते हैं, बोलते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट है बहुत टाइम लगेगा। अरे काहे लगेगा टाइम में, बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। देखो क्या है, ये कह रहा है एक अमाउंट है, एक रुपए है जो बेसिकली तीन साल पे अगर बीस परसेंट के दर से दिया जाए ना तो अट्ठाईस पांच सौ बारह रुपए बन जाता है। तो बताओ वो सम कितना है। सबसे पहले तो देखो दो तरीके हैं करने के, मैं दोनों तरीका बताता हूं। एक केस में आप प्रिंसिपल अगर सौ मान लेते हो, ठीक है, सौ मान लेते हो तो सौ का बीस परसेंट कितना होगा, बीस। पहले साल भी बीस, दूसरे साल भी बीस, तीसरे साल भी बीस। प्रिंसिपल तो जो जो सिंपल इंटरेस्ट है वो तीनों साल तो रहेगा ही रहेगा। दूसरे साल क्या होगा कि इस बीस पे भी बीस परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा, यानी कितना, चार रुपए, और यहां पे चार का डबल आठ, ये मैंने आपको करवा रखा है। और चार का यहां पे बीस परसेंट निकालोगे पॉइंट एट, तो कुल मिला के देखोगे तो ये आ जाएगा सेवेंटी टू रुपीज अस्सी पैसे। ये क्या है, ये ध्यान रखना, ये सिर्फ इंटरेस्ट इंटरेस्ट है। अगर मैंने सौ रुपए लगाए होते ना तो मुझे बहत्तर रुपए अस्सी पैसे इंटरेस्ट मिलता। तो टोटल कितने पैसे मिलते मुझे, एक सौ बहत्तर रुपए अस्सी पैसे, यानी one seventy two point eight rupees, इतना पैसा मुझे मिलता। लेकिन अभी मिला कितना है, एक्चुअली में कितना मिला है, अट्ठाईस हजार पांच सौ बारह। अट्ठाईस हजार पांच सौ बारह किसकी वैल्यू होगी, एक सौ बहत्तर पॉइंट आठ की। चाहिए किसकी, सौ की। पॉइंट हटाओ, जीरो लगाओ, ये कटेगा ही कटेगा। ठीक है, तो पहले देखो सत्रह को मैंने एक से कट दिया, ठीक है, सत्रह सौ अट्ठाईस, आ, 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 हाँ सत्रह सौ अट्ठाईस, तो ये आ जाएगा ग्यारह सौ तेईस, ठीक है। फिर दो लगा दिया, अब छह से करें, सत्रह छिक आ दस हजार दो सौ। जब मैं सत्रह सौ अट्ठाईस को छह से कर रहा हूं तो पहले तो देखो मैंने सत्रह सौ को किया, फिर बीस को किया एक सौ बीस, और आठ को किया अड़तालीस, ठीक है। तो यह आ जाएगा आपका दस हजार तीन सौ अड़सठ। घटा दो इसमें से ग्यारह हजार दो सौ बत्तीस में से जब मैं दस हजार वो घटाता हूं तो कुछ आठ सौ समथिंग आएगा, ठीक है। एट हंड्रेड, बारह में से आठ गए चार, बारह में से छः गए छः, ग्यारह में से तीन गए, एट सिक्सटी फोर आ जाएगा। अब देखो एट सिक्सटी फोर इसका हाफ होता है तो सिक्सटीन पॉइंट फाइव इंटू में वन थाउजेंड, सोलह हजार पाँच सौ। हालांकि आपको ना यहीं छोड़ देना चाहिए, जैसे सिक्सटीन आए तो एक ही ऑप्शन है, आगे बढ़ जाओ, ठीक है। बट यहाँ मैं कैलकुलेशन कर रहा था इसीलिए, अदरवाइज आपको यहीं छोड़ देना चाहिए कायदे से। ओके चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा ये थोड़ा सा ठीक है, हम्म अभी दिख रहा है, ओके I hope clear होगा। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन क्या है। दो टावर है facing each other are build few metres apart. ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बच्चों ने गलत किया था, जबकि गलत करने वाला है नहीं। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, दो टावर है, ओके, टावर वन जो बत्तीस फ्लोर का है, टावर टू जो इक्कीस फ्लोर का है, ठीक है। देखो ये है आपका मान लो टावर वन, ठीक है, कितना फ्लोर है ये, बत्तीस फ्लोर, ठीक है। और ये है टावर टू, ये कितना फ्लोर है, इक्कीस फ्लोर है, ये टावर वन और टावर टू, ठीक है। अब देखो क्या कह रहा है, and each other in the both the tower, और एक टावर की हाइट है तीन मीटर, ध्यान रखना एक टावर की सॉरी एक फ्लोर की हाइट है तीन मीटर, तो बत्तीस टावर है तो कितना इसका हाइट हो जाएगा छियानवे मीटर, और इसका कितना हो जाएगा तिरसठ मीटर। ध्यान रखना ये हाइट है, ये हमने दोनों की हाइट निकाल दी है, ये है तिरसठ और ये है छियानवे मीटर, ध्यान रखना छियानवे मीटर। अब आगे क्या कह रहा है, if angle of elevation made by the top of the two tower to the top of a tower is tower one is thirty degree, यानी एंगल एलिवेशन टावर वन से टावर टू पे जो बन रहा है ना वो तीस डिग्री का बन रहा है। कितने डिग्री का बन रहा है, तीस डिग्री का बन रहा है, ओके थर्टी डिग्री का बन रहा है। Find the separation between the two tower. आपसे क्या निकालना है, आपसे पूछा गया है कि इन दो इनके बीच का जो गैप है ना, ठीक है, इन दोनों के बीच का जो गैप है ना वो निकालना है, ठीक है। इसको कुछ भी नाम दे दो, लाइक ए दे दो, इसको बी दे दो, इसको सी दे दो। एक बात बताओ, और इसको ओ दे दो। ये पूरा कितना था छियानवे और ये कितना था तिरसठ, तो बताओ ये कितना होगा, ये होगा तैंतीस मीटर। कितना होगा ये तैंतीस मीटर, इसमें कोई डाउट नहीं है, ये निकालना है आपको। तो बेसिकली होता क्या है, ए बी अपॉन में B C is equal to ten thirty. A B है थर्टी थ्री, बी सी हमें पता नहीं है, हम वैसे डायरेक्ट निकालेंगे एग्जाम में, ऐसे नहीं एग्जाम में भी आप यही कर रहे हो, one by root three. So B C आ जाएगा आपका थर्टी थ्री रूट थ्री। अब रूट थ्री की वैल्यू आपको वन पॉइंट सेवन लेना है। थर्टी थ्री को जब आप वन पॉइंट सेवन से मल्टीप्लाई करोगे, देखो तैंतीस को वन से किया तो तैंतीस, फिर तीस को सात से किया इक्कीस, फिर तीन को सात से किया, I mean point seven से किया तो टू पॉइंट वन। इसको ऐड करो तैंतीस चौंतीस चौवन दो छप्पन पॉइंट वन जीरो, इस तरीके से सीधा मल्टीप्लाई कर सकते हो पॉइंट के नंबर्स को। ओके, I hope clear होगा। अगला देखो, find the remainder when first five odd number is divided by thirteen. तो पहले तो तेरह, पहले जो पांच ऑड नंबर है ना, फर्स्ट फाइव ऑड नंबर जो है ना, उनका आपको डिफरेंस वो सम निकालना पड़ेगा। तो बताओ पहले पांच कौन कौन से हैं? पहला तो हो गया तीन, फिर पांच, फिर सात, फिर ग्यारह, नौ नहीं है ध्यान रखना, फिर तेरह। अब देखो तेरह तो ऑलरेडी तेरह के टेबल में आता है, इसको जोड़ने की जरूरत है नहीं। तो ग्यारह सात अट्ठारह पांच तेईस तीन छब्बीस, छब्बीस डिवाइडेड बाय तेरह जीरो, बाकी तेरह ऐड भी कर देते तो thirty nine by thirteen, remainder तो हर केस में जीरो ही आ रहा है ना, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा जीरो, कोई रिमाइंडर बच ही नहीं रहा। ये कह रहा है the area of the largest circle that can be drawn inside a rectangle. एक रेक्टेंगल के बीच में जो लार्जेस्ट, ध्यान रखना, जो लार्जेस्ट सर्कल बनाया जा सकता है उसका एरिया कितना होगा। और रेक्टेंगल क्या है, ये है देखो रेक्टेंगल, जिसका लेंथ कितना है अठारह, ब्रेथ है फोर्टीन। एक बात बताओ, ज्यादा से ज्यादा जो बनेगा वो ऐसे ही तो बनेगा ना, इन दोनों को टच करेगा, क्योंकि अगर मैं इन दोनों को टच करने की कोशिश करूंगा ना तो ये ऐसे बन जाएगा, देखो फिर तो ये बाहर आ गया ना, अंदर तो आया नहीं। तो यानी कुल मिला के जो मैक्सिमम बन सकता है ना वो यही है। मैक्सिमम क्या बन सकता है, वो यही बन सकता है, ये अंदर वाला जो है, यानी कि इसका डायमीटर कितना हो सकता है मैक्सिमम चौदह। डायमीटर अगर चौदह है तो रेडियस कितना है सेवन, छोटे वाला सर्कल, तो इसका एरिया कितना होगा, एरिया ऑफ सर्कल होता है पाई आर स्क्वायर, are कितना है सात, एक सौ चौवन। एग्जाम में आपको ये फिगर बनाने की जरूरत नहीं है, सीधा आप इमेजिन कर लोगे हो जाएगा। देखो अगले में क्या कह रहा है, ए एक एक्यूट एंगल है, sine A is equal to cos A. आपको पता होना चाहिए साइन ए और कॉस ए बराबर कब होता है, जब ए की वैल्यू हो पैंतालीस डिग्री। यहां से ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी पैंतालीस डिग्री, क्योंकि ये बराबर तभी होते हैं जब पैंतालीस पे होते हैं। अब पैंतालीस पुट करो, कॉट पैंतालीस यानी one by four, sine forty five यानी one by root two, one by root two का square one by two, plus sec forty five यानी root two, sec forty five root two होता है तो रूट टू का स्क्वायर टू, इसको ऐड कर दो, चार और दो का एल सी एम आठ, सॉरी चार और दो का एल सी एम चार, one minus two plus में एट, तो nine minus two seven by four, ठीक है। ये क्वेश्चंस तो आप कर लोगे। एंड the last question, ये आज का लास्ट क्वेश्चन है और मतलब पेपर का लेवल थोड़ा डाउन था तो मुझे तो यही वाला क्वेश्चन सबसे अच्छा लगा, हालांकि ये भी इजी है। देखो क्या कह रहा है, टोटल नौ आदमी है, ठीक, average weight of eight person out of nine is eighty two. देखो टोटल नौ है, नौ में से एक तरफ है आठ और एक तरफ है एक, ठीक है। इसको एलिगेशन से कर सकते हो, इसको बहुत तरीके से कर सकते हो, लेकिन सिंपल जब क्वेश्चन इजी टाइप का है तो कैलकुलेशन से कर लिया करो। The weight of ninth person is twenty four K G more than the average weight of all nine person. अगर सबका एवरेज x है, ठीक है, सबका एवरेज अगर x है, एट का कितना है एटी टू है, ओके, और इस वन का कितना है सबसे चौबीस ज्यादा, यानी ओवरऑल जो है उससे ट्वेंटी फोर ज्यादा, ठीक है। ये यही कह रहा है कि टोटल नौ आदमी थे, नौ में से आठ का एवरेज है एटी टू, ठीक है, एक जो अलग बच्चा बन जाता बच जाता है ना वो ओवरऑल एवरेज से चौबीस ज्यादा है, यानी एक्स प्लस चौबीस है, ठीक है। तो बताओ एक्चुअली में नाइन्थ पर्सन का वेट कितना होगा, इस एक्स का वजन कितना होगा, ठीक है, यही पूछा है। आसान है, देखोगे बहुत आसान है, ठीक है। कैसे करोगे इसको, ऐसे किया जा सकता है, देखो eighty two into eight, eighty two into eight plus में ये वन को जब तुम ट्वेंटी फोर से x plus twenty four is equal to nine into x, इसको सॉल्व कर लोगे आ जाएगा आंसर। कैसे किया ये, देखो बयासी आठ बच्चों का है, इस वन का x plus twenty four है, जब मैं इन दोनों को ऐड करूंगा, इन दोनों का सम ऐड करूंगा तो ऑब्वियसली बात है इन सब के सम के इक्वल होगा। तो अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो एटी टू इंटू एट कितना होता है, आठ आठ छह सौ चालीस, छह सौ छप्पन प्लस में ट्वेंटी फोर, इस x को उधर लेके चले जाओ तो एट एक्स बचेगा, तो x is equal to six eighty upon में एट, एटी फाइव आ जाएगा। x की वैल्यू कितनी आ गई एटी फाइव, एटी फाइव में ट्वेंटी फोर ऐड करोगे वन जीरो नाइन है। ये तो एक तरीका है, ओके। इसको चाहो तो एलिगेशन से कर सकते हो। देखो एलिगेशन से कैसे कर सकते हैं, देखो आठ का एवरेज कितना है बयासी, इसका एवरेज कितना है x plus twenty four, overall x यही है ना, देखो ये चौबीस और ये आ जाएगा आपका x minus eighty two. हमेशा ध्यान रखना ये बड़ा है क्योंकि x plus twenty four है ना, और इनके बीच का रेशियो कितना है ध्यान रखना, ये रेशियो है eight is to one, cut कर दो तीन, यहाँ से देखो x की वैल्यू डायरेक्ट आ जाएगी एटी फाइव, x की वैल्यू सीधी आ गई eighty five, eighty five plus twenty four, ये वन का एवरेज है वन जीरो नाइन। तो it's totally depend on you कि आपको कैसे करना है। और ये एग्जाम में कैसे पता चलता है कि, क्योंकि आपको दोनों तरीके आते होंगे, क्या पता तीसरा तरीका भी आता होगा, एक और तरीका है जो गैप लेके करते हैं, हमने एवरेज में किया था, ठीक है। तो हमें कैसे करना है ये ना, जब आप बार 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 करोगे ना, ये प्रैक्टिस से पता चलता है, प्रैक्टिस से पता चलता है, ठीक है। प्रैक्टिस अगर अच्छी कर लोगे अपने आप पता चल जाएगा कि एग्जाम में कौन सा। जैसे अगर मान लो मैं करता एग्जाम में तो मैं एलिगेशन से करता पहले, लेकिन क्योंकि टीचर है ना तो हम लोगों को आदत होती है थोड़ा सा ना आपको स्मूथली करवाएं, ठीक है, ताकि समझना आपको आसान हो, ठीक है। इसीलिए पहले मैं आसान वाला तरीका बता देता हूँ, फिर मैं थोड़ा सा वो वाला तरीका बताता हूँ जो बहुत बच्चों को शायद ना आता हो। लेकिन अब मैं मान के चल रहा हूँ अगर आप मेरे वीडियोज रेगुलर देख रहे हो तो आपको ये सब दिक्कतें नहीं आती होगी। तो चलते हैं फिर, आज मैं खत्म करता हूँ यहीं पे। I hope classes पसंद आई होगी, पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर किया करो, और वंस अगेन पचास हज़ार सब्सक्राइबर के लिए thank you so much. मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो।